आप सभी का हमारे चैनल में एक बाप फिर से बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे बेतरीन एप के बारे में बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपने फोन के टास्क को और वित्यजी से और बढ़िया तरीके से इस्तेमाल कर पाएंगे, जानने के लिए हमारे वीडियो को लाष तक देखते रही एगा चले वीडियो को मैं अच्छा अच्छा बोल रहा हूँ तो यहाँ पे play store application को आपको open कर लेना होगा और play store application open करने के बाद आपको यहाँ पे search कर लेना होगा fly next यहाँ दोस्तों f l y n x यह देखिए सबसे उपर ही यह application का नाम चला है fly next read the wave smartly इस पे आपको click कर लेना है और इस application को इस तरीके से open कर कर लिजेगा और यहां से आप इसको install कर लिजेगा मैंने install कर लिया है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 4.5 की rating मिली हुई है बहुत ही अच्छा application है दोस्तों चलिए मैं इसको open करके आपको दिखाता हूं कि यह कैसे काम करता है जब आप इस application को open करेंगे तो कुछ आपको allow क setting का option मिलता है setting के option में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे make default app and opening link पे आपको click कर देना होगा और यहाँ पे आपको देखता होगा browser app इस पे आपको click कर लेना है और यहाँ पे fly next को select कर लेना है दोस्तों इसके बाद मैं आपको बता दूँ कि इस application को आप इस्तिमाल करन है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं अपना Gmail account open कर रहा हूँ आपका WhatsApp हो सकता है Facebook हो सकता है या फिर कोई ऐसा भी जगह हो सकता है जहाँ पे आपको एक से अधिक link मिल जाए या फिर 2-3 link ही क्यों न मिल जाए तो आपको मैं बताना चाता हूँ कि अगर आप किसी भी link पे अगर WhatsApp में हो Facebook पे हो अगर आप normally क्लिक करते हैं इस तरीके से तो वह आपको एक browser में ले करके चला जाता है और आप अपने main page से हट जाते हैं तो वहाँ पे आपका WhatsApp बंद हो सकता है Facebook बंद हो सकता है और इस तरीके से Gmail account भी बंद हो सकता है बट यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जैसे कि मैंने application install किया हुआ है अगर आपने भी install किया होगा तो यहाँ पे आपको एक bubble मिल जागा जो कि background में उस page को open कर देगा तो आप अपने main page से दूर नहीं जाएंगे आप main page पे होते हुए भी उस page को देख पाएंगे उस link को open करके देख पाएं इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे आपको एक saved button का option मिल जाता है जहाँ पे आप click करके इस article को अगर मान लीजे कि यहाँ पे कोई article की link है अगर आप उसको offline mode में पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पे click करके उसको save कर सकते हैं जो कि आप वह application में मिल हिसाब से display को change करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप अपने display को छोटा बड़ा कर सकते हैं साथे साथे यहाँ पे color भी change कर सकते हैं इसका तो यह application बहुत ही प्यत्रीन है दोस्तों और share करने का भी option मिलता है सबसे खास बात यह है कि अगर आप अपने main page पे हैं तो आप main page पे बने ही रहते हैं और background में यह कितने भी links आप जितने भी चाहें उतने links open कर सकते हैं चलिए मैं आपको application में ले चलता हूं और आपको दिखाता हूं कि वहाँ पे वो article सेव है कि नहीं यह देखी हमने इस article को सेव पढ़ा था और यह article यहाँ पे सेव पढ़ा हुआ है इसको ह हम जब चाहें तब अपने हिसाब से पढ़ सकते हैं तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि यह application आपको पसंद आया होगा और आप इस application को इस्तेमाल करते हुए smartly काम कर पाएंगे अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया तो जरूर से हमारे चैनल को subscribe करिए नीचे लाल क करते हैं तो झाहें तो मैं पसंद आपको हमारे चैनल को हमारे पाएंगे लाल को ऱुट आपको हमारे लाल वीडियो बगने हैंवा